दोस्तों अगर आप भी सुरिकुमारियादो और रिंकु सिंगो खतर नाग बले बाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों भारती टीम की जीत के बाद एबी डिविलियास ने दिया संसनी मचा देने वाला बयान जी हाँ दोस्तों भारत और साउथ अपरिका के बीच खेले गए दूसरे टी-20 मैच में भारती टीम को जीत मिली है ऐसे में भारती टीम की जीत के बाद डिविलियास ने रिंकु सिंगो और सुरिकुमारियादो को लेकर बड़ा बयान जारी किया है इस बीच उन्होंने दोनों की तारीब करते हुए एक ऐसा बयान जारी कर दिया जिसके सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे तो अकिल कार एभी डिविलियास ने भारती टीम की जीत के बाद रिंकु सिंगो और सुरिकुमारियादो को लेकर क्या का है तो आपको बताएंगे मारतान सुरی कुमार यादों ने बैंधरीन बलबाजी करते वे अपनी कप्तानी पारी के जरीयerst 44 योगदान दिया और दूसरी तफ से बैंतरीन बलबाजी कर रहा है रिंको सिंग ने भी कप्तान के साथ निमाया और अपना अर्दशय तक लगा कर टीम को मजबूती दिला दी भारत को 200 रंग के करीम ले जाने का काम किया तो ऐसेम भारती टीम को मिली जीत के बाद एबीडी विलियर्स का बड़ा बयान सामने आया है जिसमें एबीडी विलियर्स ने बयान देते हुए कहा कि भारत और साउत परीका के बीच खिले गए दूसरे टी-20 मैंच में भारती टीम को जीत मिली है इस मैंच में भारती टीम की जीत के असली वज़ा कोई नहीं बलकि रिंको सिंगो और सूरी कुमार यादो है क्योंकि दोनों बल्लेबाजों ने जिस पकार से तुफ़ानी बल्लेबाजी करते हुए भारती टीम को बल्लेबाजी में मजबूती दिलाई थी बारती टीम की तरफ से कप्तान सूरी कुमारी आदो के उपर कप्तानी की जिम्मेदारी थी और वैटी 20 के नमबर वन बल्लेबाज हैं। ऐसे में उनको पर अतरिक्त जिम्मेदारी भारत लिए बहतर प्रदोशन करने की थी जो उन्होंने करके दिखाई हैं। उन्होंने अप बड़े खिलाडी की पहिचान होती है रिंको सिंग ने बैतरीन बल्ले बाजी करते हुए टीम को खराब इस्थिती में बैतल ले जाने का काम किया और समय आने पर तुपानी बल्ले बाजी की तो ऐसे मेरे लिए दोनों खिलाडी जीत के हिरो सावित हुए है दोस्तो अगर आप भी सूरी कुमार यादो और रिंको सिंग को खतरनाग बल्ले बाजी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तो कप्तान सूरी कुमार यादो और तिलक वर्मा की आंधी में उदास अफरीका का खेमा जी हाँ दोस्तो भारत और साउथ अफरीका के बीच खेले गए दूसरे टी-20 मैच में भारत की खराब सुरूआद के बाद की बल्ले बाजी के साथ मिलकर मैदान पर रनो के ऐस जरूर देखेगा लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है सूरी कुमार यादो तिलक वर्मा और रिंकु सिंग में कौन है भारती टीम का सबसे खतरना की हुआ बल्ले बाज अपनी राहे में नीचे कमें बाक्स में जरूर दें रवी बिश्णोई और दीपक चेहर की जगह पर शुमन गिल, तिलक वर्मा, रवीन जड़ेजा, कुल्दी प्यादा और मौमा सिरास को शामिल किया गया इस दोरान भारती टीम की तरप से पारी की शरुबाद करनने के लिए शुमन के लिए इसस्वी ज़ैसवाल आया और गिनबाजी की शरुबाध अपना रवी जज़ादा पर किया तिलक वर्मा मैदन पर आया और जोरान जिशाहिन गिनमाजिक साथ बारती टीम को अपना खाता खोलने में मदद मिली लेकिन इसके बाद अगली गेंपर तिलक वर्मा को बड़ा जीवनदार मिल गया जी हाँ दोस्तों तिलक वर्मा बिल्कुल यससवाल की तरह बैक फूट प इसके बाद तिलक वर्मा ने बड़ा शौट खेलने का प्रयास किया और ओवर की तीसरी गेंपर छक्का लगाने की कोशिश की लेकिन तीन खिलाडियों के दौरने के बाद भी तिलक वर्मा का कैच पकड़ा ने गया इस बीच दूसरे ओवर की समापती विल्यम ने शांदा अब पर ननास की जहाँ पर वारते टीम को दूसरा जटका माँत र चैरन की सकूर पोई विल्यम ने दे दे दिया जहान द़स्तो विल्यम ने जबरदस्त गिन बाजी करते वे शूमंगिल को खेलने का मोगाई नहीं दिया और इस दोरहां गिन जबरदस्त खुश effी समान ग रहे और भारत का एक DRS भी बरबाद हो गया इसके बाद अब बले बाजी करने कप्तान सूरी कुमार यादो ने दो विकट गिरिने के बाद तिलक वर्मक साथ टीम को समाला जहां पर तीसरे ओवर में गिन बाजी करने के लिए मारको जेंसन आये जिनका पहला स्वागा थी ति नहीं तिलक वर्मन इस ओवर के अंदर आगे बले बाजी करते हुए शांदार चौका लगाया हाला कि ओवर की समापती पर भी तिलक वर्मने शांदार अंदास से चौका लगाते हुए ओवर के अंदर 14 रन बटोरे लेकिन अंतिम गेन पर नो बाल सावित होई और फ्रीट क पन किया और इस ओवर में 15 रन बटो लिये इसके बाद 5 ओवर में गेन बाजी करने के लिए विलियम सराय जिनका स्वागत स्कूप शौट के साथ तिलक वर्मन ने किया हाला कि 5 ओवर में कप्तान सुरी कुमार यादा ने अपना टी 20 में 2000 पूरे रन करने का रिकौर्ड भी हासिल कर लिया हाला कि कप्तान सुरी कुमार यादा ने ओवर की समापती छकेक 7 और 50 रन का अकड़ा भी पार कर लिया लेकिन पावर प्ले के अंतिम ओवर में गेन बाजी करने के लिए गिरोयल गोएट जी आए जिन्होंने वैतरिंग गिन बाजी करते वे भारती टीम को त स्कुर पर तीसरा जट का भी महसुस हुआ इस दोरान तिलक वरमा चखका लगाने के प्रयास में अपना विक आट दे बैठे और इस दोरान गेरोयल गोएट जी ने बाहर आती हुई गेन डाली जिस पर बल्लेबाज तिलक वरमा ने चखका लगाने का प्रयास किया और बा रहा था कि भारती टीम इसी तरीके से तुपानी बल्लेबाजी करेगी और 170 अबी सोबर में बना देगी साथ में मौसम की पूरी अपडेट भी हम आपको बताने वाले हैं तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंट तक जरूर देखिएगा लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है तो वहीं दूसरा टी-20 मैच आज खेला गया इस मैच में भारती टीम ने टॉस हार कर पहले बल्लेबाजी करते हुए 19.3 ओवर के अंदर बारिश के कारण 180 रन साथ विगट के नुकसान पूर बना दिये आपको बदा दे इस मैच में भारती टीम ने पांच बड़े बदलाव किये और भारती टीम जब बल्लेबाजी करने आई तो भारत के दोनों सलामी बल्लेबाज बिना खाता खोले पवेलियन को लोड़ गए लेकिन इसके बाद कप्तान सूरे कुमार यादव ने बहतरीन बल्लेबाजी करते हुए 56 रन का योगदान दिया तो रिंको सिंग ने नाबाद 68 रन की पारी खेली इसके अलावा तिलग वर्मा ने 29 और जड़ेजा ने 19 रन का योगदान दिया इस बीच साउथ अफरिका की टीम की तरफ से गेराल्ट गोएट जी ने सबसे ज्यादा तीन विकेट लिये हालाकि अचानक से बारिश आने के कारण मैच को रोकना पड़ा जंका दिखाई दी क्योंकि अब धीरे धीरे दिन के ढ़लने के साथ बारिश का साया कम होगा ऐसा माना जा रहा है कि बारिश के समाप्थ होने के मैच को एक घंटे के बाद दो बारा दस ओवरों का कराया जा सकता है और अगर ऐसा भी नहीं होता है तो कम से कम पांच ओवर में मुश्किल टार्गेट दिया जा सकता है अगर बारिश आगी भी नहीं रुकती है तो मैच को यहीं से रद करना पड़ेगा और सेरीज का अंत मैच एक मातर निर्नायक मैच के तौर पर खेला जा सकता है